नमस्कार, मैं हूं फरहान और हमारे इस कार्यक्रम जनता के जवाब में आपका स्वागत है। आज हम फिर इस कार्यक्रम में जनता से कुछ सवाल पूछेंगे और उसका जवाब जनता हमें कमेंट बॉक्स पे दे सकते हैं, हमारे व्यूवर्स हाँ हमारे ईमेल आईडी में दे सकते हैं जो कि आपको नीचे दिख रही होगी। तो जिस तरह सरकार चुनावों की गहमा गहमी चल रही है, महाराष्ट्र चुनाव के परिणाम भी आए, तो राजनीति में इतना डूब चुकी है मीडिया कि जितना राजनीतिक पार्टियों से करीब हो गई है, शायद जनता से ही उतना मीडिया दूर होती चली जा रही है। शायद कहीं ना कहीं हम जनता की प्रतिक्रिया नहीं देख पा रहे हैं, जनता क्या चाहती है, जनता में कितने तरह के सवाल पनप रहे हैं, इससे कहीं ना कहीं मीडिया भी दूर होती जा रही है और सरकारें भी दूर होती जा रही हैं। लोग आंदोलन करते हैं, किसान आंदोलन करते हैं, छात्र आंदोलन करते हैं, लेकिन सरकारें कहीं ना कहीं उसे अनसुना कर रही हैं और मीडिया भी उसे अनसुना कर रही है। इसलिए हमने अपना ये खास कार्यक्रम आरंभ किया है कि इसमें हम एक सवाल पूछेंगे जनता से, जनता उसके जवाब देगी और हम इसमें यह देखेंगे कि जनता कितनी विचारधाराओं के तहत एक सवाल के जवाब देती है। तो हम उसमें कम से कम चार लोगों के जवाब भी प्रसारित करेंगे उनके नाम के साथ। तो जिस तरह से महाराष्ट्र की राजनीति चल रही है और अजीत पवार जाके भाजपा की गोद पर बैठ चुके हैं, शरद पवार उनसे अलग थलग हैं और जो विधायक दल के नेता थे अजीत पवार, उन्हें भी उससे बाहर कर दिया गया है। सारे विधायक शरद पवार के पीछे आ चुके हैं। तो आपको क्या लगता है कि जो आठ दिन का समय दिया है राज्यपाल ने भारतीय जनता पार्टी को और खुद अजीत पवार को, मैं अजीत पवार इसलिए कहूँगा कि ncp उनके साथ नहीं है, अब किस बेस पर वह जुड़े हुए हैं? और यह भी कहा गया कि जो सूची उन्होंने सौंपी है राज्यपाल को, तो वह हाजिरी की सूची थी। तो हमें यह देखना है कि इन आठ दिनों के अंदर क्या बहुमत स्पष्ट करने में कामयाब हो पाती है भारतीय जनता पार्टी। और आपको यहाँ जवाब यह देना है कि अजीत अगर अजीत पवार का क्या होगा यदि भारतीय जनता पार्टी आठ दिनों में बहुमत नहीं साबित कर पाती है, तो सरकार गिर जाएगी, राष्ट्रपति शासन फिर लग जाएगा। तो क्या ncp में वापसी हो जाएगी अजीत पवार की? क्या वे दोबारा विधायक दल के नेता होंगे? क्या शरद पवार उन्हें अपना लेंगे? क्या वही वापसी होगी? क्या वही रुतबा होगा? या वही सम्मान मिलेगा ncp में अजीत पवार को? बल्कि वो पहले पहले भी ऐसा कर चुके हैं, आप जानते हैं कि वो पहले भी इस तरह की हरकतें कर चुके हैं कि इस्तीफा देने की धमकी, लड़ जाना, शरद पवार का वह सम्मान न करना जो एक पार्टी के मुखिया का होना चाहिए। तो हम अपनी जनता से आज जवाब जानना चाहेंगे। आप हमें कमेंट बॉक्स पे और हमारे ईमेल एड्रेस पर आप हमें मेल कर सकते हैं अपना जवाब कि अजीत पवार का क्या होगा यदि इन आठ दिनों के भीतर सरकार नहीं बन पाती है, बहुमत प्राप्त बहुमत स्थापित नहीं कर पाती है, बहुमत नहीं दिखा पाती है राज्यपाल को भारतीय जनता पार्टी, तो अजीत पवार का क्या होगा? इसका जवाब हमें जल्द से जल्द भेज सकते हैं कमेंट बॉक्स पे। यदि आपको हमारे कार्यक्रम पसंद आ रहे हैं तो हमारे कार्यक्रम को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिए। तब तक के लिए इजाज़त चाहूँगा, नमस्कार।